दोस्तों सबसे पहले आप स्क्रीन पर देख सकते हो, आज के दिन लगभग दो हजार रुपए का withdrawal लगा है bsh earning application से, जहां पर गाइज मेरा पैसा काफी अटका हुआ था। कल के दिन मैंने चार हजार का withdrawal लगाया था, जिसका मैंने वीडियो बना के यूट्यूब पे अपलोड किया हुआ है, और आज के दिन दो हजार का withdrawal निकाला है, मतलब लगभग छह हजार रुपये मैंने विड्रॉ कर लिए हैं। अभी भी मेरा यहाँ पर चौदह हजार रुपया अटका हुआ है और उसको विड्रॉ करने की मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं, पर मुझे भी पता है कि वो पूरा पैसा विड्रॉ नहीं होने वाला। तो मैं कोशिश ये कर रहा हूं कि जितना मैंने इन्वेस्ट किया है, मतलब खुद के जेब से लगाया है, उतना तो मैं विड्रॉ करूंगा ही करूंगा, ताकि मेरा एक भी रुपए का लॉस ना हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूं bsh earning application के बारे में, जहां पर गाइस अभी के टाइम पे withdrawal मिलना बहुत ही मुश्किल हो गया है। कल हमने एक वीडियो डाला हुआ था जहां पर आप सब लोग ने काफी क्वेश्चन पूछे, तो उन्हीं क्वेश्चन का जवाब देने वाला हूं। तो यहां पर दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है जो मैंने कल वाली वीडियो में बताई थी, वही आज वाली वीडियो में बताने वाला हूं कि आप सब अगर अपनी ज्यादा अमाउंट को लेकर परेशान हो तो आपको मैंने जो बताया था वही मेथड यूज करो, क्योंकि उसी मेथड को यूज करने के बाद मेरा दो हज़ार का withdrawal आज लगा है और चार हज़ार का कल लगा था। तो अब मैं आपको फिर से वो मेथड बताने वाला हूं इसी वीडियो के अंदर, तो सब लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, क्योंकि मैं आपको ए टू जेड सारी चीजें सच बताऊंगा, बाकी लोग के माफिक कुछ भी बेकार चीज नहीं बताऊंगा। मैं खुद चाहता हूं कि आप सभी का पैसा जल्दी से जल्दी विड्रॉ हो जाए, क्योंकि भाई किसी का भी पैसा हो मेहनत का होता है। अब बात करते हैं गाइस withdrawal के बारे में। तो गाइस मेरा ऑलरेडी यहाँ पर बीस हजार रुपया अटका हुआ था, तो यहाँ पर मैंने withdrawal लगाए हैं लगभग दो स्टेज में, क्योंकि मैं जानता हूं कि मेरे को सारे withdrawal एक साथ नहीं लगाने हैं और आप सबको भी अपने withdrawal अभी पूरे नहीं लगाने। मैंने कल एक चार हजार का withdrawal लगाया था और दो हजार का withdrawal लगाया था, जहां पर कल ही के कल मेरा एक चार हजार का withdrawal अप्रूव्ड हो गया, वो पैसा मुझे मिल गए। आप उसका पेमेंट स्लिप देख सकते हैं। दूसरा withdrawal जो मुझे मिला था वो आज मिला है दो हजार रुपए का, उसका भी आप यहाँ पर सामने withdrawal देख सकते हो। अब गाइज मेरे अकाउंट में सोलह हजार रुपए पड़े हैं, लेकिन मैं अभी मतलब मेरे अकाउंट में अभी भी चौदह हजार रुपए पड़े हैं, जिसको मैं अभी भी विड्रॉ नहीं कर रहा हूँ। अब उसको विड्रॉ कैसे करना है ये मैं आपको बताता हूँ। तो सब लोग एकदम ध्यान से देखें पूरी वीडियो को, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये गारंटी देता हूँ कि आपका जितना आपने इन्वेस्ट किया है, जैसे कि आपने इस एप्लीकेशन में खुद के जेब से पांच दस हजार रुपए डाला है, उतना तो मैं विड्रॉ कर दूंगा। लेकिन हाँ, अगर आपके अकाउंट में बीस से पच्चीस हजार रुपए है तो वो बहुत ही मुश्किल है यहाँ से विड्रॉ करना, बहुत ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि अभी बहुत सारी न्यूज आ रहे हैं, मेरे को कमेंट भी बहुत आ रहे हैं कि ऐप भाग चुकी है, पूरी भाग चुकी है, लेकिन अभी भी इनका वेबसाइट ओपन है, तो यहां से मैं अपना पूरा काम कर रहा हूं। ऐप का तो पता नहीं कि ऐप का कैसा सर्वर चल रहा है इनका, पर इनके वेबसाइट्स पे मैं काम कर रहा हूँ। चलिए अब मैं बताता हूं कि withdrawal का जो नया मेथड्स है उसको कैसे यूज करना है आप सभी को। तो ये मेथड उन्हीं लोग को यूज करना है जो अभी तक withdrawal नहीं निकाले। कुछ लोग ने क्या गलती कर दिया है कि एक ही साथ बीस हजार का withdrawal लगा दिया, जहां पर उनका बीस हजार रुपया पेंडिंग में चला गया है और वो अब सिर्फ पेंडिंग में रहने वाला है, क्योंकि वो बैलेंस में भी ऐड नहीं होगा, तो आपका विड्रॉइंग गया, खत्म हो गया। अब वो पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन जिनके पैसे उनके बैलेंस में पड़े हुए, मतलब कि उनके अकाउंट के डैशबोर्ड में पड़ा हुआ है बीस हजार रुपया, तो वो कैसे विड्रॉ कर सकते हैं मैं वो उनको बता देता हूँ। आज के दिन आप अपने जैसे दस हजार पांच हजार किसी के भी अकाउंट में इतना पैसा पड़ा है तो उसको कुछ नहीं करना है, उसको तीन स्टेज के withdrawal लगाने हैं। मानता हूँ कि दिन में एक withdrawal लिमिट होता है तो एक ही लगाओ। कल के दिन आज रात के बारह बजे से पहले आप एक withdrawal लगा लो और बारह बजे के बाद आप एक withdrawal लगा लो, एक एक घंटे के बीच में। आपको मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ दो में से एक withdrawal अप्रूव्ड हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको withdrawal लगाना कैसे ये मैं आप सभी को समझाता हूं, आप बहुत ही ध्यान से समझिए। अगर समझिए आपके पास दस हजार रुपया है तो आपको पांच हजार रुपए को तो छूना नहीं है, क्योंकि वो पैसे अटकाने नहीं है, पैसे आपको डैशबोर्ड में रखने ही हैं। क्योंकि अगर एक बार पैसे पेंडिंग में चले गए तो वो डैशबोर्ड में भी नहीं ऐड होंगे और आप उसको विड्रॉ भी नहीं कर पाओगे। आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? अगर आप नहीं समझ रहे हो तो आप सब कमेंट करो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, आज के आज ही आप सबका मैं कम से कम पैसा तो विड्रॉ करवा ही दूंगा। ये गाइज मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने जा रहा हूँ कि withdrawal मैं कैसे लगाता हूँ और मेरे withdrawal कैसे लग रहे हैं। अब यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हो, मैं सिंपली आपको बता दूं, समझ लो मेरे अकाउंट में बीस हजार रुपए पड़े थे, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज टोटल मेरे अकाउंट में थे आज से तीन दिन पहले। तो मैंने इसके बाद क्या किया गाइस, आप देख सकते हो मैंने अपने पूरे पैसे को अटकाने की बिल्कुल कोशिश नहीं की। यही मैंने बहुत सही काम कर दिया क्योंकि मैं अपने पैसे को बिल्कुल भी यहाँ पर अटकाया नहीं। मेरा जो पहला withdrawal मैंने कल लगाया था रात को, जो लगाया था, मतलब कि जैसे कि मैंने कल रात को, मतलब कल के कल के रात को बारह बजे से पहले अपना एक withdrawal लगाया था जो था चार हजार रुपए का, जिसके ऊपर मैंने यूट्यूब पे वीडियो बनाया जो मेरा अप्रूव्ड हो गया। ये वाला जो मेरा वीडियो है ये जो है मेरा अप्रूव्ड हो गया, अप्रूव्ड हो गया, ठीक है, अप्रूव्ड हो गया। हाँ, अब इसके बाद गाइज यहाँ पर मैंने उसी रात को लगभग नेक्स्ट डे पे, मतलब एक घंटे की गैप लेकर, जैसे कि रात के बारह बजे से पहले यहाँ पर withdrawal लगा दिया था ये वाला। और उसके बाद गाइज यहाँ पर मैंने क्या कर दिया कि ये वाला एक दूसरा withdrawal जो था मेरा वो दो हजार रुपए का लगा दिया, जो ये भी मेरा उसने अप्रूव्ड कर दिया। तो ये दो withdrawal हो गया मेरा अप्रूव्ड, ठीक है। अब यहाँ पर मेरे अकाउंट में कितना पैसा बचा है, सोलह हजार रुपए बचा है। अब अगर ये सोलह हजार को हमें विड्रॉ करना होगा तो हम कौन से अंदाज से विड्रॉ करेंगे? हम पूरे सोलह हजार को एक साथ कभी विड्रॉ नहीं करेंगे, क्योंकि हमको तो दस हजार रुपये मिलने वाला ही नहीं है। हमें अपना सॉरी चौदह हजार रुपये बचा है, सॉरी I am sorry, चौदह हजार रुपये बचा है। तो ये चौदह हजार को विड्रॉ करना है और मेरा जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट था दस हजार था, मेरे को ये चार हजार रुपये मिलना चाहिए। इसके बाद हम ट्राई करेंगे दस हजार का। तो ये चार हजार को विड्रॉ करने के लिए मैं आज ही रात को withdrawal लगाने जा रहा हूँ। एक withdrawal लगाऊंगा दो हजार रुपए का, जो रहेगा बारह बजे से पहले टू थाउजेंड का एक withdrawal लग जाएगा, और बारह बजे के बाद से एक दो हजार का withdrawal लग जाएगा। या तो आप एक काम करना, आप एक, एक अमाउंट बड़ा रखना तो एक अमाउंट आप उससे कम रखना, पंद्रह सौ रखना। मैं आपको गारंटी देता हूं कि ये दो में से एक अमाउंट आपको मिल जाएगा, दो में से एक अकाउंट अमाउंट आपको जरूर मिल जाएगा। मैं इसकी गारंटी देता हूं। ये स्ट्रेटेजी मेरी बहुत ही यूजफुल है, क्योंकि ये सिर्फ मेरा ही withdrawal नहीं और भी काफी लोगों का withdrawal कर रही है। और यहाँ पर गाइज आपको मैं जाते जाते एक और बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट न्यूज देना चाहता हूँ।
आप सबको मैंने कल वाली वीडियो में भी बताया था, जब भी, भी आप कोई अर्निंग एप्लीकेशन पर काम कर रहे हो तो वहां पर आप देख सकते हो कि ऐसा कुछ आ जाता है, अकाउंट वेरिफिकेशन। अकाउंट वेरिफिकेशन मतलब अब क्या होता है मैं आप सभी को बता देता हूं। अब इनको भागना है, मतलब अब इनको आपको पूरा बना के भागना है, छोड़ देना है। तो यहाँ पर आपको ये अकाउंट वेरिफिकेशन करने के लिए पांच हजार दो सौ सत्रह रुपया मांग रहे। ये जब आप दोगे ना तब जाके आपका अकाउंट वेरीफाइड होगा और तब जाके आपको आपके पैसे विड्रॉ करके मिलेंगे। और ये आप भी जानते हो और हम भी जानते हैं कि आपको अकाउंट वेरिफिकेशन नहीं करना है, किसी को भी अपना अकाउंट वेरिफिकेशन नहीं करना है गलती से भी, क्योंकि यहाँ पर कोई मतलब नहीं है अकाउंट वेरिफिकेशन करके गाइस। और यहाँ पर गाइस आप देख सकते हो कि bsh real account certificates, तो ये बहुत पहले भी बहुत सारे वेबसाइट्स में आया, बहुत सारे अर्निंग एप्लीकेशन में ये रूल चलता है। जब वेबसाइट को भागना रहता है तो वो कुछ ना कुछ अकाउंट वेरिफिकेशन दे देती है, जहां पर आप पांच हजार रुपए डालो तो आपका अकाउंट वेरीफाइड हो जाएगा। और अगर समझ लो एक आध लाख लोग अगर इस प्लेटफॉर्म पर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एक लाख मल्टीप्लाई बाय पांच हजार करोगे तो कितना होता है आप भी समझ सकते हो, बहुत ज्यादा अमाउंट हो जाता है। तो चलिए गाइस अब मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को इस प्लेटफॉर्म को जल्दी से जल्दी छोड़ना है, कोई नया प्लेटफॉर्म पकड़ना है। और गोल्डन रूल याद रखना, मैं आपको हमेशा हर वीडियो में गोल्डन रूल बताऊंगा। किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाओगे तो पहले दिन ही जाना। जैसे कि आज कोई प्लेटफॉर्म आ रहा है नया, रिलीज हो रहा है, उसी प्लेटफॉर्म पर आज के दिन जाओ, दो हजार, तीन हजार, चार हजार, पांच हजार तक इन्वेस्ट कर दो। पंद्रह दिन तक उस एप्लीकेशन पर अपना इन्वेस्टमेंट चलने दो, पांच हजार से ज्यादा इन्वेस्ट मत करना। और हमेशा जिसको भी आप, जिसका भी वीडियो देखे होगे, कहीं से भी सुने होगे, तो उसका टेलीग्राम चैनल हमेशा ज्वाइन करके रखना, क्योंकि वहां पर ए टू जेड सारे इन्फॉर्मेशन मिलते रहते हैं कि ये अर्निंग एप्लीकेशन कब तक चलने वाला है, कब तक ये रिटर्न देगा और कब भागेगा। और वैसे करके आप ये गोल्डन टू थ्री ये जो रूल्स है मेरे, इसको हमेशा याद रखना, क्योंकि तब आप कभी लॉस नहीं खाओगे। हम लोग बड़े बहुत मतलब ये जो मेरा लॉस हुआ है, ये जो हुआ है हुआ है, लेकिन मैं ऐसे दस पंद्रह एप्लीकेशन पे इन्वेस्ट करके रखता हूँ, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो।